नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। 19नवंबर कार्तिक पूर्णिमा, देव दीपावली बना दुर्लभ महासंयोग। कार्तिक पूर्णिमा चंद्र ग्रहण, पुरानी झाड़ू से करे उपाय, बदल जाएगा आपका भाग्य। माँ लक्ष्मी जी करेंगी धन की वर्षा, लुटेगा कुबेर का खजाना। दोस्तों, धार्मिक शास्त्र के अनुसार कार्तिक पूर्णिमा के दिन कई मायनों में खास माना जाता है, क्योंकि इस माह में पड़ने वाली पूर्णिमा को कार्तिक पूर्णिमा, त्रिपुरारी पूर्णिमा और गंगा स्नान के नाम से भी जानते हैं। अब हिंदू धर्म में पूर्णिमा का विशेष महत्व है, क्योंकि पुराणों में इस दिन को स्नान, व्रत, तप और मोक्ष देने वाला बताया गया है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन अगर आप पवित्र नदी सरोवर में स्नान करके उगते हुए सूर्य को जल अर्पित करें तो ये सबसे ज़्यादा उत्तम फल दायी माना जाता है। इस दिन दान करने का भी विशेष महत्व है, क्योंकि इस दिन दिया गया दान कभी भी व्यर्थ नहीं जाता और कई पापों का नाश हो जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार चूँकि कार्तिक महीना आठवां महीना है और शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा का कार्तिक पूर्णिमा कहते, शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा को कार्तिक पूर्णिमा कहते हैं। इस बार की कार्तिक पूर्णिमा बहुत ही दुर्लभ महासंयोग में आई है, क्योंकि इस दिन कृतिका नक्षत्र में है और भगवान भोलेनाथ जो त्रिपुरासुर नाम का असुर का वध किए थे और इसके बाद से वह त्रिपुरारी के रूप में पूजित हुए, इसीलिए इस पूर्णिमा को त्रिपुरारी पूर्णिमा भी कहते हैं। चूँकि स्नान करने का विशेष विधान है तो ब्रह्म मुहूर्त से लेकर दोपहर दो बजकर उनतीस मिनट तक स्नान का मुहूर्त है, तो आप इस समय भी स्नान दान कीजिएगा। अगर घर में नहाते हैं तो नहाने के पानी में गंगा जल डाल के नहाएं। इस दिन विशेष प्रयोग भी करने से जीवन के कष्ट कम होते हैं। किसी पवित्र नदी सरोवर में स्नान कर, कर सके तो अति उत्तम है, नहीं तो आप नहाने के पानी में अपने घर पर ही गंगा जल थोड़ा सा डालकर स्नान करें, फिर पूजा करें भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की। घर में मंदिर में दीप जलाएं, संभव तो इस दिन व्रत रखें। इस दिन देवी देवताओं को गंगा जल से अभिषेक करना चाहिए और फिर भगवान श्री हरि विष्णु जी की पूजा करें, क्योंकि पूर्णिमा तिथि पूनम की तिथि है और श्री विष्णु जी माँ लक्ष्मी जी की पूजा होगी तो माँ लक्ष्मी जी की पूजा अर्चना करने के बाद उनको भोग लगाइएगा। भोग में श्री हरि विष्णु जी को भोग लगाएंगे तो तुलसी के पत्ते जरूर अर्पित कीजिएगा। धार्मिक, धार्मिक मान्यताओं के अनुसार तुलसी के बिना भगवान श्री हरि विष्णु भोग स्वीकार ही नहीं करते।
फिर भगवान की आरती करें। पूर्णिमा तिथि पर चंद्रमा की भी पूजा का विशेष महत्व होता है। जब चंद्रोदय हो जाए तब चंद्रमा की पूजा करें, चंद्रमा को अर्घ दें, इससे दोषों से मुक्ति मिलती है। और इस दिन जरूरतमंद लोगों को आप कुछ न कुछ दान, वस्त्र का दान अवश्य करें, अन्न का दान अवश्य करें। इस दिन गाय को कुछ न कुछ अपने हाथों से जरूर खिलाएं। तो ये तो थी कुछ पूर्णिमा तिथि की महिमा, लेकिन अब आज चूँकि पूर्णिमा तिथि पर एक खास प्रयोग यानी एक खास महासंयोग बन रहा है इस पूर्णिमा तिथि पर, और एक छोटा सा झाड़ू का प्रयोग करें तो जीवन से दरिद्रता रूपी परेशानी दूर हो जाएगी और जीवन में खुशियां आएंगी। देखिए, धनवान और भाग्यवान भला कौन नहीं बनना चाहता। हर कोई चाहता है कि उसके पास ढेर सारे पैसे हो, घर में गाड़ी हो, अपना बंगला हो, अपना घर हो। तो चलिए देखिए, अब जान लेते हैं। देखिए, आर्थिक संपन्नता के लिए, जीवन में खुशियां लाने के लिए, गरीबी दूर करने के लिए इस दिन कार्तिक पूर्णिमा के दिन झाड़ू का प्रयोग जरूर कीजिएगा। ये प्रयोग बहुत ही चमत्कारिक माना जाता है। धन की देवी माँ लक्ष्मी जी को झाड़ू में ही विराजती हैं और झाड़ू का प्रतीक भी माता लक्ष्मी को माना जाता है। झाड़ू साफ सफाई करता है, इसका मतलब यह है कि गंदगी रूपी जो दरिद्रता है उसको घर से बाहर निकाल देता है। झाड़ू का प्रयोग खासकर पूर्णिमा तिथि के दिन अगर किया जाए तो कुछ टोटके किए जाए तो इससे जीवन में धन सुख समृद्धि बढ़ती है। माना जाता है कि पूर्णिमा तिथि के दिन झाड़ू का प्रयोग से जीवन में जो परेशानी है वो समाप्त हो जाती है। पास के किसी मंदिर में एक नई झाड़ू लेकर जाइएगा कार्तिक पूर्णिमा के दिन और झाड़ू से साफ सफाई करके मंदिर में ही वो झाड़ू छोड़कर चले आइएगा। ऐसा करने से आपके जीवन में खुशियां आती हैं, जीवन की परेशानियां समाप्त हो जाएगी। सुबह सुबह जाइएगा और कोई देखे ना, कोई रोके ना, कोई टोके ना, ध्यान रखिएगा, कोई रोके ना, कोई टोके ना। आपको सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में जाना है एक झाड़ू लेकर और पूरे मंदिर की साफ सफाई करनी है। फिर आपको वही झाड़ू वहीं पर आप छोड़ के चले आनी है। जीवन में माँ लक्ष्मी की कृपा बरसेगी। जी हाँ, आप चाहें तो एक पुरानी झाड़ू, आप जो आपके घर में पुरानी झाड़ू है वो ले लें और पुरानी झाड़ू में थोड़ा सा आपको सिंदूर या फिर हल्दी से तिलक लगा लें और उसके बाद आप क्या करें कि आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप पुरानी झाड़ू से पूरे घर में माँ लक्ष्मी का नाम लेते हुए पहले झाड़ू लगा लें और जो कचरा है उस कचड़े को आप बाहर मत करिएगा, एक जगह यानी कोने पे लगा दीजिएगा। बाद में फिर इसको आप बाहर करिएगा, विशेष लाभ होता है, विशेष कृपा माँ लक्ष्मी की बरसती है। कार्तिक पूर्णिमा के दिन झाड़ू का एक खास प्रयोग उपाय ये भी है कि कार्तिक पूर्णिमा के दिन अगर आप झाड़ू का दान करें तो माँ लक्ष्मी जी की विशेष कृपा होती है, बनती है। आप नई झाड़ू भी लेकर आएँ और झाड़ू लेकर आने से और फिर इस दिन आप दान करें। जैसे कि अगर आप मंदिर में जाकर कहीं दान करें, झाड़ू का तो विशेष लाभ होता है।
तो झाड़ू जो कि दुख, दरिद्रता, परेशानी को दूर करता है, इसलिए झाड़ू का प्रयोग आज के दिन ज़रूर करना चाहिए। एक छोटा सा प्रयोग और करें, आप पुरानी झाड़ू ही सही लेकर जाएँ, पुरानी झाड़ू लेकर आप मंदिर पे जाएँ और क्या करेंगे कि आप पुरानी झाड़ू से भी आप झाड़ू लगा सकते हैं, अगर आपके पास नहीं है तो पहले आप क्या करें कि आप अपने घर में पूरे पूरे घर में झाड़ू लगा लें कार्तिक पूर्णिमा के दिन और बड़े बहुत सुबह सुबह, यानी कार्तिक पूर्णिमा के दिन सुबह सुबह ब्रह्म मुहूर्त में आप क्या करें, जाएँ और किसी पास के मंदिर के सामने द्वार पर ये झाड़ू छोड़कर चले आएँ। पुरानी झाड़ू से भी आप ये उपाय कर सकते हैं, तो इससे भी विशेष लाभ होता है, माता लक्ष्मी कृपा बरसती है। वैसे तो पुराने झाड़ू के बहुत सारे प्रयोग हैं, लेकिन चूँकि झाड़ू अगर आप नई झाड़ू भी खरीद कर लेकर आएँ और मंदिर में जाकर दान करें तो विशेष लाभ होता है। तो ये झाड़ू का जो आपके जीवन को सुख समृद्धि को बढ़ाता है। और वैसे भी शुक्रवार का दिन है तो शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी जी का दिन है, तो माता लक्ष्मी जी इस दिन और भी प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं और पूर्णिमा तिथि माँ लक्ष्मी जी को समर्पित है, बहुत ही प्रसन्न मुद्रा में रहती हैं। तो झाड़ू से छोटे छोटे प्रयोग जरूर करवाइए कार्तिक पूर्णिमा के दिन। और शुक्रवार का भी दिन है तो सोने पर सुहागा, यानी शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी का दिन और पूर्णिमा जो कि उनको अत्यंत प्रिय दिन। तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन आप जब सुबह सुबह झाड़ू लगवाइएगा तो पहले आप झाड़ू लगवाने से पहले थोड़ा सा पानी का छिड़काव कर लें और फिर आप झाड़ू लगवाएं। ये प्रयोग जरूर करें, ये उपाय जरूर करें, तो आपके घर में खुशियां बरसती है, माता लक्ष्मी जी स्थिर वास करती हैं। झाड़ू का प्रयोग हर कोई करता है, हर कोई खुशियां लाना चाहता है। तो देखिए, आप झाड़ू का एक छोटा सा प्रयोग और करें। आपके घर में अगर कोई पुरानी झाड़ू है तो आज के दिन आप झाड़ू अपने हाथों से आप फेंक सकते हैं। जी हाँ, आप अपने हाथों से झाड़ू को प्रणाम करके झाड़ू को फेंक सकते हैं, लेकिन अपने हाथों से आप फेंके बाहर कहीं फेंक दें। झाड़ू से बहुत सारे लोग तंत्र क्रियाएं भी करते हैं, इसलिए बचने के लिए आज किसी को भी, किसी के घर में जाएं तो झाड़ू को लांघे ना, यहाँ तक कि अपने घर में भी झाड़ू को लांघे ना और झाड़ू को खड़ा करके बिल्कुल मत रखिएगा, ध्यान रखिएगा। झाड़ू लगाने के बाद आज पूरे पूरे घर में पुरानी झाड़ू से पहले झाड़ू लगाएं, फिर उसके बाद उसमें थोड़ा सा हल्दी का टीका लगाएं और प्रणाम करें और उनसे अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखने के लिए माता लक्ष्मी जी का स्वरूप मानकर आप उनसे प्रार्थना करें, तो आपके घर में विशेष लाभ होता है। ये छोटा सा प्रयोग जरूर करें आज के दिन। तो दोस्तों, कार्तिक पूर्णिमा के दिन, तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय मां लक्ष्मी।